यदि अभी तक आपने मुझे अनअकैडमी पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पर भी D S S B, K V S, C TET, U P TET, H TET और हर स्टेट के लिए जितने भी टेट हैं उनके लिए क्वालिटेटिव कोर्स तैयार कर रहा हूँ और सबके सब लेक्चर आपको वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, चाहे वो साइकोलॉजी का हो, चाहे वो मैथ का हो, चाहे वो रीजनिंग का हो, चाहे N C E R T series हो, सबके सब आपको प्रोवाइड होंगे। तो जिस तरह आपने मुझे यूट्यूब पर सपोर्ट किया है उसी तरह आप मुझे अनअकैडमी पर सपोर्ट कीजिए। Welcome to SARASWATI CLASSES। जैसा कि स्टूडेंट आपको ध्यान है कि अपने जनरल मैथ स्टार्ट कर रखा है केवीएस का बाय सिलेबस, जो जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अपने वीडियो बना रहे हैं। इससे पहले अपने एक वीडियो बना चुके हैं Number System। तो आपको यहाँ है कि Number System यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ इसका जो एंड होता है Number System का यहाँ तक। तो अपने बात की थी Number System क्या है, कौन कौन से नंबर हैं, सबसे ऊपर कॉम्प्लेक्स है सबका माई बाप, उसके बाद वो दो भागों में बटा था, रियल और इमेजिनरी। रियल आगे दो भागों में बटा था, रैशनल नंबर, इरेशनल नंबर। फिर रैशनल नंबर आगे तीन भागों में बटा था, दो भागों में, एक तो इंटीजर और एक डेसिमल। डेसिमल आगे बढ़ा था, आपने कहते थे टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। तो इस प्रकार आगे चल रहा था। मैंने आपको पूरा का पूरा सीरीज समझाया था जिसमें हमने बात की थी Number System, एस्टिमेट नंबर और बात की थी होल नंबर और इंटीजर की प्रॉपर्टी पर। इतनी बात कर चुके थे जिन्होंने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी, क्योंकि उसके साथ साथ मैंने आपको क्वेश्चन भी कराए थे जो आने वाले थे और जो आए हुए थे। अब बात करते हैं Place Value और Face Value, जिसे आप स्थानीय मान और जातीय मान कहते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर हमारा। सबसे पहले देखिए Place Value, ठीक है, जिसे आप स्थानीय मान कहते हैं। अब Place Value होती क्या है, स्थानीय मान होता क्या है? स्थान हमेशा बदलते हैं स्टूडेंट। आज आप दिल्ली हो, कल आप कहाँ हो गए, यूपी हो गए, तो आप स्थान चेंज कर लिया, फिर आप हिमाचल प्रदेश हो गए तो आपका स्थान बदल रहा है। It mean स्थान चेंज हो रहे हैं। तो उसी प्रकार आप स्थानीय मान से समझिए कि स्थानीय मान चेंज होते हैं, क्या होते हैं, बदलते हैं बार बार। अब देखिए किस प्रकार बदलते हैं। तो देखिए मान लो एक तो ये है इसकी प्रॉपर्टी, मतलब डेफिनेशन है इसकी मैथमेटिकल। उसके बाद आपको नॉर्मली बताऊंगा कि दी गई संख्या में किसी भी अंक का स्थानीय मान, मान लो कोई भी नंबर दिया अपने को 5337 नंबर दिया है, ठीक है, उसमें जो इकाई अंक या यूनिट प्लेस का स्थानीय मान निकालना होता है, यूनिट आपको मान लो ये, अ, नंबर है, मान लो फॉर एग्जाम्पल कि 5937, ठीक है, इसे अपने क्या कहते हैं, यूनिट प्लेस, जिसे आप इकाई मान कहते हैं। इसे अपने क्या कहते हैं, दहाई, इसे अपने क्या कहते हैं, सैकड़ा, इसे अपने क्या कहते हैं, हजार। ये आपको पता है, इसे इकाई अंक बोलते हैं, इसे दहाई अंक बोलते हैं, इसे सैकड़े का अंक बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, इसे हजार का अंक बोलते हैं, इसमें थाउजेंड का अंक बोलते हैं। ये टेंथ अंक होता है, ये हंड्रेड अंक होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो सॉरी, ये यूनिट प्लेस होता है, ये टेंथ होता है, ये हंड्रेड होता है, ये, अ, थाउजेंड होता है। आपने पढ़ा होगा छोटी छोटी क्लासों में। तो किसी भी अंक का स्थानीय मान निकालना है, मान लो एक यूनिट प्लेस निकालना है, तो यूनिट प्लेस क्या होता है किसी भी अंक का, इकाई अंक इंटू वन। ये तो एक मैथमेटिकल डेफिनेशन है, अभी आपको मैं समझाऊंगा, प्रैक्टिकली करेंगे अपने। फिर दहाई के अंक का स्थानीय मान निकालना है, तो किसी भी संख्या में दहाई के अंक का स्थानीय मान निकालना है, तो मान लो ये है पाँच नौ तीन सात, अगर इसका यूनिट प्लेस निकालना है अपने को, कह, कहता है कि इसका स्थानीय मान बताइए क्या होगा, तो इसका स्थानीय मान क्या होगा, इकाई का अंक इंटू वन, तो इसका स्थायी मान कितना होगा, सात इंटू एक कितना होगा, सात होगा। अगर अपने को पूछे तीन का स्थानीय मान, तो दहाई के अंक का स्थानीय मान निकालना है, तो क्या करेंगे, दहाई का अंक कितना अंक, तीन इंटू दस, तो कितना हो जाएगा, तीस। अगर वो पूछे नौ का, तो नौ सैकड़े का अंक इंटू हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा, नौ सौ। अगर पाँच का पूछे तो पाँच इंटू हज़ार, तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार। तो इस प्रकार अपने स्थानीय मान निकाल सकते हैं। तो ये तो था मैथमेटिकल। अब सिंपल सी अपने को मैं आपको बता देता हूँ कि स्थानीय मान चलेंगे कैसे। मान लो मेरे पास ये एक नंबर है, तो किसी भी संख्या में किसी भी डिजिट का अपने को Place value निकालनी है, किसी भी नंबर में किसी भी डिजिट में की अपने को Place value निकालनी है, तो Place value, Place value निकालने का सीधा सा फॉर्मूला है कि जिस भी डिजिट का अपने Place value निकाल रहे हैं उस अंक के बाद जितने अंक होंगे, उस अंक के बाद जितने अंक होंगे उतनी जीरो लगा दूंगा। ठीक है, किसी भी नंबर में किसी भी डिजिट का अगर आपको Place value निकाल रहे हैं तो उस डिजिट के बाद जितने भी नंबर होंगे उतने जीरो लगा दूंगा। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये रहा भाई नंबर। ठीक है, मैंने आपको कहा था किसी भी नंबर में किसी भी डिजिट का मेरे को Place value निकालना है तो उस नंबर के बाद जितने भी अंक है उतने जीरो लगा दूंगा। तो आठ का निकालना है तो आठ के बाद कितने अंक है, आठ के बाद कोई अंक नहीं है भाई, तो मैं कोई जीरो नहीं लगाऊंगा। तो आठ का स्थानीय मान कितना हो गया, आठ। और तीन का निकालना है, तीन के बाद कितने अंक है, तीन के बाद एक ही अंक है आठ, तो तीन के साथ एक जीरो लगा दूंगा तो कितना हो गया, तीस। अब देखिए पाँच, पाँच का स्थानीय मान निकालना है, पाँच के बाद कितने अंक है, एक और दो, तो पाँच के पीछे क्या लगा दूंगा, दो जीरो लगा दूंगा। अगर सात का निकालना है तो सात के पीछे कितने जीरो, एक दो तीन, तीन अंक है सात के बाद, तो उतने जीरो लगा दूंगा। तो सात का स्थानीय मान कितना हो गया, सात हजार। तो अगर मैथमेटिकल से चलना है डेफिनेशन से, तो पहले क्या करेंगे, इकाई अंक के साथ क्या करूंगा, एक का मल्टीप्लाई करूंगा तो आठ आ जाएगा, दहाई के साथ करूंगा तो कितना, दस से मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है, पाँच के साथ करूंगा तो हंड्रेड का करूंगा तो कितना, पाँच सौ, सात के साथ करूंगा तो सात हज़ार आ जाएगा। ठीक है, ये है नॉर्मली तरीका निकालने का। ठीक है, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो डायरेक्ट सत्य ट्रू एंड फॉल्स में पूछी जाती हैं कि शून्य का स्थान, स्थानीय मान हमेशा शून्य होता है, शून्य का स्थानीय मान हमेशा शून्य होता है। अब फॉर एग्जाम्पल, अब आपको एग्जाम्पल दूंगा ही, मान लो ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है, मेरे पास ये एक नंबर है, इसमें पूछा है कि जीरो का स्थानीय मान क्या होगा। तो मैंने कहा था कि किसी भी नंबर में किसी भी डिजिट का स्थानीय मान निकालना है तो उस नंबर के बाद जितने नंबर होंगे उतनी जीरो लगा दो। तो इसका निकालना है तो जीरो लिख ली, इसके आगे कितने नंबर, एक दो, उतनी जीरो निकाल दूंगा तो रहेगी तो ये जीरो ही भाई। तो जीरो का स्थानीय मान क्या होगा, जीरो होगा। अगर वैसे ही चलना था आपको मैथमेटिकल्स तो ये सैकड़े के स्थान पर आता है, सैकड़े के साथ सौ का मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो के साथ सौ का मल्टीप्लाई करूंगा तो जीरो बन जाएगा, तो भी जीरो ही रहेगा। और इकाई अंक का स्थानीय मान हमेशा इकाई अंक रहता है, इकाई अंक का स्थानीय मान हमेशा क्या रहेगा, इकाई अंक। वो पेपर में ना कंफ्यूज कर देता है अपने को, बहुत अच्छे तरीके से बताएगा, कहता है मान लो कोई ऐसी संख्या है जिसमें किसी इकाई अंक का स्थानीय मान क्या होगा, एक, जीरो, स्वयं वह अंक या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चे क्या कंफ्यूज करते हैं, एक लगा जाते हैं इकाई अंक से, क्योंकि वहां खुद ऑप्शन आएगा स्वयं वह अंक होता है। इकाई अंक का स्थानीय मान हमेशा इकाई अंक होता है जो खुद इकाई अंक था। मान लो अगर इसमें बात करूं कि सात हज़ार पाँच सौ अड़तीस में इसका इकाई अंक का स्थानीय मान क्या होगा, तो इसका इकाई अंक क्या है, आठ, तो इसका स्थानीय मान भी कितना होगा, आठ, क्योंकि आठ के बाद कोई भी अंक नहीं है तो कोई भी जीरो नहीं लगेगा। अगर वैसे निकालूं तो आठ के साथ किसका मल्टीप्लाई करूंगा, एक का, तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। नेक्स्ट है, अपने को ये नंबर दे रखा है इतना बड़ा, कहता है इसमें तीन का स्थानीय मान बताइए क्या होगा। अगर वैसे निकालोगे तो देखिए तीन के साथ किसका मल्टीप्लाई करूंगा, मैंने कहा था कि किसी भी अंक का निकालना है तो तीन, तीन के बाद कितने अंक है, एक दो तीन चार, तो इसके पीछे चार जीरो लगा दूंगा। ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ कहाँ इसका मान तीस हज़ार आ रहा है, तो ये बिल्कुल सही है। ठीक है, अगर वैसे निकालना था तो ये कितने पे आता है, दस हज़ार पे आता है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, तो इसके पीछे किसका मल्टीप्लाई करूँगा, चार जीरो का मल्टीप्लाई करूँगा भाई, तो कितना आ जाएगा, तीस हज़ार आ जाएगा। तो भी कोई मर्जी वैसे चलिए, मान तो वही आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अपने, नेक्स्ट है डेसिमल Place value. आजकल इसका बहुत ट्रेंड चला हुआ है, कई बार डेसिमल Place value पर क्वेश्चन पूछ लेता है तो उसको भी कर लेते हैं। डेसिमल क्या होता है, जिसमें दशमलव लगा हो। ठीक है, अगर इसको अपने नॉर्मली तरीके से करना चाहेंगे, अगर बुक के तरीके से करेंगे तो थोड़ा वो हो जाएगा, कहते हैं थोड़ा लेंथी हो जाएगा। इसको अपने अपने तरीके से चलते हैं। इसको दो भागों में बांट लीजिए भाई, पॉइंट के पहले ये वाला भाग है, ठीक है, और पॉइंट के बाद ये वाला भाग है। इन दोनों का जो दश स्थानीय मान निकालने का तरीका है वो अलग अलग है। देखिए पॉइंट से पहले यदि अपने को निकालना है तो जैसे अभी सीख के आए हैं वैसे निकालेंगे। मैंने कहा था अगर पूछूं तीन का स्थानीय मान क्या है, अब देखिए ये एक अलग नंबर बन गया, ये एक अलग नंबर बन गया। दशमलव से पहले दशमलव से पहले अगर किसी का स्थानीय मान निकालना है तो सेम वैसे ही निकालेंगे जो अभी सीख के आए हैं। ठीक है, तो नौ सौ तिरपन तीन का निकालो तो तीन के बाद कितने अंक है, कोई भी अंक नहीं है तो तीन आएगा। पाँच के बाद कितने अंक है, ओनली तीन अंक है, तो कितना आएगा, पचास। नौ के बाद कितने अंक है, दो, तो कितना आएगा? नौ सौ। ये तरीका है, ये दशमलव से पहले एक संख्या बन गई, दशमलव के बाद एक संख्या बन गई। दशमलव दशमलव से पहले जो संख्या निकालनी है उसका भी सीख के आए थे अपने कि तीन के बाद कितने अंक है, एक भी अंक नहीं है क्योंकि ये अलग नंबर बन गया। पाँच के बाद कितने अंक है, एक ही अंक है तीन, तो कितना आ गया? पचास आ गया। नौ के बाद कितने अंक है, एक और दो, तो नौ के पीछे दो जीरो लगा दो, ठीक है। ये तो था दशमलव से पहले करने का। अगर दशमलव से बात करना है, बात की बात, तो देखिए पॉइंट के बाद अगर मैं पूछूं तीन का मेरे को स्थानीय मान बताइए दशमलव संख्या में, तो पॉइंट के बाद तीन कितने नंबर पर है, एक ही डिस्टेंस पर है, तो नीचे एक दस लगा दो, ठीक है। अगर सात का पूछूं पॉइंट से कितनी दूर है वो, एक और दो, दो कदम दूर है, तो नीचे दो जीरो लगा दो, सौ। अब देख अगर चार का पूछूं, चार पॉइंट से कितनी दूरी पर है, एक दो और तीन, तीन कदम दूरी पर है, तो कितने लगा दो नीचे, हजार। तो पॉइंट से बाद निकालने का तरीका है कि वो पॉइंट से कितनी दूरी पर है उतने जीरो नीचे लगा दो, ठीक है। ये पहला एक अंक पर दूरी पर था, एक ही डिफरेंस है तो एक लगा दिया, ये दो पर डिफरेंस है तो सौ लगा दिया, ये तीन पर डिफरेंस है तो हजार लगा दिया, ठीक है। एक तरीका तो ये रहा जिसे आप सेकंड वे बोलोगे, ठीक है। ये सेकंड वे मैंने आपको समझा दिया। अगर फर्स्ट वे की बात करूं, वो जो फर्स्ट वे कैसे निकालना है, अब देखिए दशमलव कितने अंक पर है, तीन अंक पर, तो मैंने नीचे दशमलव को हटाया तो क्या लगा दिया, सौ लगा दिया, जैसे अपने नॉर्मली सवालों में करते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या लगा दिया, हजार लगा दिया इसके नीचे। अब मेरे को चार का, अब ये हजार बटे में रहेगा हमेशा, मतलब बाय में रहेगा इसके। अब चार का निकालूं तो चार का स्थानीय मान कितना होता है, क्योंकि चार के बाद कोई अंक नहीं है, तो चार का स्थानीय मान कितना होगा, चार बटे हजार, जो बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर सात का पूछूं, सात का पूछूं, सात के बाद कितने अंक हैं, एक जीरो, तो सात इंटू दस नीचे क्या रहेगा, हजार रहेगा, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो सात बटे हंड्रेड जो मैंने अभी आपको समझाया था। अगर तीन का पूछूं, तीन के बाद कितने अंक हैं, दो अंक हैं, नीचे हजार पहले से चल रहा है ऑलरेडी, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो तीन का कितना आ गया, दस आ गया। रहेगा तो वही का वही मान, जैसे मर्जी निकालिए जो आपको अच्छा लगता है। अब ये हजार मैंने परमानेंटली नीचे लगा दिया क्योंकि पॉइंट हटाया है तो हजार तो लगाऊंगा, कितने अंक बाद पॉइंट हटा, तीन अंक बाद, तो मैंने तीन जीरो लगा दिया। और जो इसका आपने निकालना था वो वैसे वैसे सिंपल अपने निकालेंगे और नीचे हजार है उतने जीरो कटते जाएंगे, ठीक है स्टूडेंट। I hope so आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, और इसी नंबर पर आपको कंफ्यूजन है तो आप बता दीजिए, आपको कंफ्यूजन पूरा का पूरा दूर किया जाएगा, क्योंकि ये बेसिक है। अगर इसी में डाउट लेके चलोगे तो आपको आगे जाके बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होगी, तो इसको क्लियर करते जाइए अपना, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है, संख्या तिरपन सतावन में पाँच हजार तीन सौ सतावन में पाँच के स्थानीय मान का अंतर बताइए। अब देखिए ये पूरी संख्या है, इस संख्या में पाँच दो बार आ रहा है, कहता है कि पाँच के स्थानीय मान का अंतर बताइए। इस पाँच का स्थानीय मान स्टूडेंट आपसे पूछूँ तो पाँच के बाद कितने अंक है, एक ही अंक है, तो इस पाँच का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, इसके पीछे एक जीरो लगा दूंगा पचास। अब इस पाँच का पूछूं, इस पाँच के बाद कितने अंक है, एक दो तीन, तो इसके पीछे कितने जीरो लगा दूंगा, तीन। तो दोनों का स्थानीय मान का अंतर बताना है, तो पाँच हजार में से यदि पचास घटाता हूं तो कितने पीछे बचते हैं, पाँच चार हजार नौ सौ पचास। तो जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है स्टूडेंट, अब एक क्वेश्चन इसी पर बना हुआ है टेट दो हज़ार ग्यारह में, कहता है कि दो सौ साठ पॉइंट आठ जीरो चार का स्थानीय मान क्या होगा। ठीक है, तो अपने को ऑप्शन दे रखे हैं। अब देखिए पॉइंट से पहले अगर स्थानीय मान निकालना है तो मैंने आपको कहा था कि वैसे का वैसे स्थानीय मान निकालेंगे जैसे अपने नॉर्मली निकालते हैं। तो जीरो इकाई अंक है, इसके बाद कोई अंक नहीं है, तो जीरो का स्थानीय मान क्या होगा, जीरो। अब छः का पूछूं, छः के बाद कितना अंक है, एक ही अंक है, तो उसके पीछे एक जीरो लगा दूंगा। ठीक है, दो, दो का पूछूं तो दो के बाद कितने अंक है, एक और दो, तो दो के पीछे दो जीरो लगा दूंगा। तो देखिए पहले का दो सौ आना चाहिए, फिर साठ आना चाहिए, it means दो सौ आ रहा है, दो सौ आ रहा है, दो सौ आ रहा है, साठ आ रहा है, साठ आ रहा है, साठ आ रहा है, it means तीनों ऑप्शन बन सकते हैं, तो तीनों ऑप्शन कैरी कर लिए। ठीक है, उसके बाद पॉइंट के बाद निकालना है अपने को। ठीक है, तो पॉइंट के बाद मैंने आपको निकालने का तरीका बताया था कि आठ का निकालना है, ये पॉइंट से कितनी दूरी पर है, एक दूरी पर है, तो नीचे क्या लगा दूंगा, दस लगा दूंगा। तो दस किस में है, ओनली इस ऑप्शन में और इस ऑप्शन में है, तो ये वाला आ, हमारा कट चुका है ऑप्शन। ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए अब मैं निकालना चाहता हूँ चार का। ठीक है, तो देखिए जीरो का तो जीरो ही होगा क्योंकि जीरो बटे सौ आ जाएगा। अब चार देखिए, चार पॉइंट से कितनी दूरी पर है, एक पॉइंट दो तीन, तीन कदम पर है, तो तीन जीरो लगा दूंगा। तो हजार किसके बटे में, इसके बटे में तो सौ है, इसके बटे में हजार है, तो जो फर्स्ट ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट की बात करते हैं हम। नेक्स्ट है Face value, जिसे आप जातीय मान कहते हो और वास्तविक मान कहते हो। ठीक है, प्लेस था वो बदल रहा था, जहां आप दिल्ली थे फिर हिमाचल गए फिर यूपी गए, मतलब स्थान बदल रहा था, इकाई का कुछ और था, दहाई का कुछ और था, लेकिन आपकी जो जाति है, ठीक है, आज आप यहाँ राजपूत हैं तो वहाँ भी जाके राजपूत होंगे, कहीं भी जाओगे आपकी जाति चेंज नहीं हो, यहाँ आप पंडित हैं तो बाद में भी जाके पंडित हो गए, यूपी में भी पंडित हो गए, हिमाचल में भी पंडित हो गए, आपकी जाति में कोई चेंज नहीं होगा। तो उसी प्रकार Face value में कोई चेंज नहीं होता, Place value में चेंज होता है। ठीक है स्टूडेंट, थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट बना के चलिए, भूलोगे नहीं आप। ठीक है, किसी भी दी गई संख्या में किसी अंक का जातीय मान अपना मान होता है, चाहे वह किसी भी अंक पर हो। It means किसी भी संख्या में किसी भी डिजिट का Face value निकालना है, वो खुद अंक होता है उसका। ठीक है, अब ज़्यादा आपको मैथ प्रैक्टिकल से पता चलेगा। मान लो एक एग्जाम्पल देता हूँ आपके सामने, एग्जाम्पल क्या है, पाँच हज़ार तीन आठ नौ। कहता है कि Place value तो आप सीख गए, अगर फेस वैल्यू पूछूं, किसी भी संख्या में किसी भी डिजिट का जातीय मान खुद वह अंक होता है, तो नौ का क्या होगा? नौ होगा। आठ का क्या होगा? आठ होगा। तीन का क्या होगा? तीन होगा। पाँच का क्या होगा? पाँच होगा। जाति चेंज नहीं होगी, it means जातीय मान कभी भी नहीं बदलता। पाँच का पाँच होगा, तीन का तीन होगा, नौ का नौ होगा, आठ का आठ होगा। तो ठीक है, आपके सामने क्वेश्चन है तीन हजार नौ सौ चौहत्तर में सात का स्थानीय मान कितना होगा? तो किसी भी नंबर पे हो उसका जातीय मान नहीं चेंज होगा। सात का क्या होगा स्टूडेंट? सात होगा। ठीक है, जातीय मान बहुत ईजी है, थोड़ा सा डिफरेंट, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कौन सा है? जात, स्थानीय मान बन जाता है। अब दोनों पर एक कंबाइंड क्वेश्चन है जो पूछा गया था एच टेट में। ठीक है, संख्या पाँच हजार सात हजार पाँच सौ चौंसठ में पाँच के स्थानीय मान और जातीय मान का डिफरेंस बताना है। ठीक है, स्थानीय मान क्या था? वो चेंज होता था, जातीय मान कभी भी चेंज नहीं होगा। तो पहले स्थानीय मान निकाल लेते हैं। स्थानीय मान क्या था? किसी भी नंबर में किसी भी डिजिट का स्थानीय मान निकालना है, उस नंबर के बाद जितने भी अंक है उतनी जीरो लगा दो। तो पाँच का पूछा है, पाँच के बाद कितने अंक है? एक, दो, तो दो जीरो लगा दिए। ठीक है, पाँच का स्थानीय मान कितना आ गया? पाँच सौ। जातीय मान पूछा है, जातीय मान कभी भी चेंज नहीं होता, पाँच का क्या रहेगा? पाँच। अब इन दोनों में अंतर बताना है, it means दोनों का डिफरेंस कर दो। पाँच सौ में से यदि पाँच घटाता हूँ तो कितने बचते हैं? चार सौ पचानवे। ठीक है, तो जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। ये था स्टूडेंट हमारा Place value और फेस वैल्यू का कॉन्सेप्ट। यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। इससे पहले जो फर्स्ट लेक्चर था वो जरूर देखिए, क्योंकि बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहा है। ठीक है, धन्यवाद।